Hello everyone, test of knowledge में आपका स्वागत है। सफलता की कुंजी, अब तैयारी हम करेंगे स्लोगन के साथ। मैं Tarun कुमार शर्मा। EXAM की बात सेशन में आज हमारा जो टॉपिक है वो है Champaran Satyagraha. आप लोगों को पता होगा Champaran Satyagraha महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था 1917 में, मतलब 1917 में। गांधी जी जब, जब 9 जनवरी 1915 को, 9 जनवरी 1915 को जब अफ्रीका से भारत आते हैं तो उसके बाद इनका ये पहला सत्याग्रह था जिसमें इन्होंने भाग लिया था और ये एक सक्सेसफुल सत्याग्रह था जिसके ऊपर हम आज चर्चा करने वाले हैं, आज हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले TEST OF KNOWLEDGE की तरफ से जो टाइम टेबल दिया गया वो देख लेते हैं। सुबह के 4 बजे करंट अफेयर्स जो बोथ हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होता है। दोपहर के 4 बजे EXAM की बात जो मंडे वेडनेसडे एंड फ्राइडे होती है, और दोपहर के 4 बजे ही मॉडर्न हिस्ट्री जो संडे ट्यूसडे एंड थर्सडे होती है। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप जाके पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम चैनल से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। हिस्ट्री की क्लासेस कंटिन्यू चल रही है, प्रीवियस वीडियो सारे प्लेलिस्ट पे आप जाकर देख सकते हैं। 9000 जी के one liner by TEST OF KNOWLEDGE ये सेशन इस महीने से शुरू कर दिया जा रहा है। EXAM की बात जिस पर अभी बात कर रहा हूँ ये 5 जून से कंटिन्यू है। काफी सारे वीडियोस आप प्लेलिस्ट पे जाकर देख सकते हैं, इसकी अलग से आप प्लेलिस्ट है EXAM की बात, जस्ट आपको सर्च करना है। How to prepare for SSC exam at home, घर बैठे SSC की तैयारी कैसे करें। आज अगर आपको SSC के प्रिपरेशन की दरकार है तो फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको शिक्षा दूंगा, मैं आपको क्लासेस दूंगा। बस आपको कमेंट बॉक्स पर बताना है कि आप क्या SSC के एस्पिरेंट हैं, क्या आप इस साल EXAM दे रहे हैं। अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स पर बताइए। चलिए शुरू करते हैं चंपारण, वेयर मोहनदास बिकम महात्मा, जहां पर महात्मा जो मोहनदास थे वो महात्मा बन जाते हैं। इसका मतलब ये वो दौर था जहां पर इन्हें महात्मा की उपाधि दे दी गई। और ये महात्मा की उपाधि किसने दी थी उस पे आपको पता है, मैंने बहुत बार बताया है। जब महा-, महात्मा गांधी के ऊपर मैंने EXAM की बात में ही एक सेशन चलाया था प्योर महात्मा गांधी जी के ऊपर, तो उसमें मैंने डिस्कस किया था कि महात्मा की उपाधि किसने दी थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज आप वो वीडियो को जरूर देखिएगा। गांधी जी से रिलेटेड सारे फैक्ट वहां पर अवेलेबल हैं। मेरे तरफ से जितना बन पाया मैंने दिया, जो EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट था। लेकिन आपको ये बताना है मुझे कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि, जो टाइटल था महात्मा, वो किसने दिया था, कमेंट बॉक्स पर जरा बताइए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको पता है मैं हमेशा बैकग्राउंड से जाता हूं, तो बैकग्राउंड यहां पर क्या है, आखिर ये चंपारण हुआ क्यों, क्या पीछे इसके बैकग्राउंड क्या रीजन रहे होंगे। तो मैं बात करता हूं Champaran Satyagraha के लेकर, उसके बाद मैं बात करूंगा जो आपके लाइनर रहते हैं, वन लाइनर या टू लाइनर, जो अभी आप देखोगे उस पे स्लाइड जो। तो मैं बात कर रहा हूं चंपारण किसानों से क्या हुआ था कि अंग्रेजों के अंग्रेज बकान मालिक जो हुआ करते थे उनके बीच में एक डील हुआ करती थी, माने एक डील हुई थी। अब प्रॉब्लम क्या है, आप बोलोगे अंग्रेज बगान मालिक, यस, देखिए, जब अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाया, उसके बाद विदेशों से अंग्रेजों को बुलाया गया कि आप यहाँ आकर खेती करिए और यहाँ की महिलाओं से शादी करिए, विवाह करिए, इस तरह के प्रपोजल रखे गए थे, ठीक है। तो वहां से जो लोग आए थे तो अंग्रेज किसान बने, बहुत सारे, बहुत सारे हिंदू किसान भी थे, बहुत सारे मुस्लिम किसान भी थे। तो वहां पर जमींदार बनकर रोल प्ले किया गया अंग्रेजों के द्वारा भी। तो जो अंग्रेज बगान मालिक थे उनसे ये डील हुई थी कि किसानों को क्या करना पड़ेगा, three by twenty, three by twenty मतलब नील की खेती करनी पड़ेगी। थ्री बाई ट्वेंटी का मतलब है तीन कठिया पद्धति भी इसे कहते हैं, ओके। माने बीस जो भाग होगा उसमें से तीन हिस्सा जो होगा उस पे नील की खेती करनी पड़ेगी। तो ये स्कीम चलाई गई अंग्रेजों, अंग्रेजी जो बगान मालिक थे उन लोगों के द्वारा। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के बाद अंतिम जब टाइम हुआ, नाइनटीन सेंचुरी का अंतिम जो दौर शुरू हुआ, नाइनटीन सेंचुरी मतलब 1800 से लेकर 1899, तो उसके जो 1900 सेंचुरी जब खत्म होने जा रही थी तो उसके कुछ एंडिंग पॉइंट पर, ठीक है, मतलब अंतिम सालों में अचानक क्या होता है, जो इतनी डिमांड हुआ करती थी रंग, नीले रंग को लेकर, ओके, जो रंगों को लेकर जो नील की खेती जो थी, या फिर आप कह सकते हैं नील की खेती की जो मार्केट में डिमांड थी इतनी, वो धीरे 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 डाउन होना शुरू हो गई। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब रासायनिक जो आप जो केमिकल जो कलर्स होते हैं उसके आविष्कार शुरू हो चुके थे, तो यहाँ पर खेती किए हुए रंगों की डिमांड कम होना शुरू हो गई। अब इससे जो नील के जो बगान मालिक हुआ करते थे उन लोगों ने अब किसानों से डील कैंसिल करना शुरू किया, बहाना करना शुरू किया उनके साथ, और करार जो किया गया था, जो डील की गई थी, उस समझौते से भी अब इनकार करना शुरू कर दिया। किसानों को बड़ा खराब लगा और किसानों ने इसके लिए एक आंदोलन चलाने के लिए सोचा। यहां पर बात खत्म नहीं होती है, आखिर आंदोलन क्यों चलाया गया, इसके पीछे रीजन था कि एक तो अंग्रेजों ने नील की खेती करने के लिए प्रेशर दिया जिससे प्रॉफिट नहीं आ रहा था, साथ ही साथ भारी लगान भी चुकाने के लिए कह दिया। आ, कहा गया कि आप भारी लगान चुकाइए, भारी टैक्स दीजिए, इससे किसान और नाराज हो गए। 1917 में राजकुमार शुक्ल एक आ, आदमी थे जिन्होंने चंपारण किसान, जो एक चंपारण के किसान हुआ करते थे, उन्होंने इस आंदोलन का नेतृत्व किया। उन्होंने क्या किया, कदम बढ़ाए और वो गांधी जी से मिलने के लिए लखनऊ चले गए, क्योंकि गांधी जी आए थे जब शुरुआती दौर में, उन्होंने ये सुना था कि गांधी जी फर्स्ट जब 1915 में भारत आते हैं तो भारतीयों को फर्स्ट वर्ल्ड वार में अंग्रेजों की मदद करने के लिए कहते हैं और काफी संख्या में भारतीय जुट जाते हैं। तो राजकुमार शुक्ल को ऐसा लगा कि शायद गांधी जी हमारी मदद कर सकते हैं। तो राजकुमार शुक्ल 1917 में चंपारण के जो किसान थे वो गांधी जी से मिलने लखनऊ चल जाते हैं।
गांधी जी के चंपारण पहुँचने पर जब गांधी जी से वो मिलते हैं तो गांधी जी को मना लेते हैं। अब गांधी जी जो वहाँ से जब निकलते हैं चंपारण के लिए, ओके, कहानी बहुत बड़ी है लेकिन मैं शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ कि क्या-क्या बातें हुई थी, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, जो बता रहा हूँ वो इंपॉर्टेंट होगा। तो गांधी जी क्या करते हैं, चंपारण पहुँचते हैं। वहाँ पर पहुँचने के बाद जो वहाँ के प्रशासक होते हैं, वहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, वो उन्हें बोलते हैं आप यहाँ से चल जाइए, चंपारण छोड़ने के लिए बोल देते हैं। लेकिन गांधी जी क्या करते हैं, उन्हें धमकी दे देते हैं कि हम, अगर आप मुझे आने नहीं दीजिएगा, अगर आप मुझे, क्योंकि उन्हें जहाँ जहाँ वो उतरे थे स्टेशन से वहीं पर उन्हें रोक दिया गया था। तो गांधी जी ने सत्याग्रह की धमकी दे, दे, दे डाली थी। गांधी जी ने कहा अगर आप मुझे जाने नहीं देंगे तो मैं सत्याग्रह कर दूँगा। अब इससे घबरा कर, डर कर उन्हें जाने की, आ, आ, जाने का आदेश दे दिया जाता है कि ठीक है आप जा सकते हैं। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ कि ये जो आप देख रहे हैं Champaran Satyagraha, भारत में सत्याग्रह का जो ये प्रयोग हुआ था गांधी जी के द्वारा, यह पहला प्रयास था। इसके पहले आप जानते हैं कि गांधी जी अफ्रीका में चला चुके थे इस तरह का सत्याग्रह, लेकिन भारत में ये पहला प्रयास था चंपारण। अब चंपारण में गांधी जी के साथ कौन-कौन थे ये इंपॉर्टेंट है। इसमें राजेंद्र प्रसाद थे, ब्रिज किशोर थे, महादेव देसाई थे, नरहरि पारिख थे, जेवी कृपलानी थे। ये मैं जितने नाम बोल रहा हूं आप प्लीज नोट डाउन करिएगा, आगे आपको मिलेंगे। शायद एक दो नाम मिसिंग हो गए हो, लेकिन मैं जो कह रहा हूं आप प्लीज उसे फिर से रिवाइज करिएगा वीडियो को, उसके बाद आप नोट डाउन करिएगा, क्योंकि मैं जो जो कह रहा हूं वो एकदम करेक्ट फैक्ट है, उसे नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि आपको स्टोरी समझने में आसानी हो। आज का लेक्चर शायद थोड़ा लंबा हो सकता है, पेशेंस बना के रखिएगा। अब Champaran Satyagraha क्या था, उसके दौरान आ, गांधी जी को सफलता मिलती है और उन्हें महात्मा की उपाधि दे दी जाती है। अब ये महात्मा की उपाधि कौन देता है वो आप कमेंट बॉक्स पर बताएँगे, क्योंकि मैं यहाँ अब रुक रहा हूँ, अब मैं लेक्चर में इंटर करने वाला हूँ। चलिए देख लेते हैं। अब मैं लाइनिंग को पढ़ूँगा क्योंकि मैंने स्टोरी आपको अच्छे तरह से बताया है। Champaran district is a historic region which now forms the East Champaran district and the West Champaran district in Bihar in India. Champaran जिला एक ऐतिहासिक क्षेत्र है जो पूर्वी चंपारण जिला और पश्चिमी चंपारण जिला बिहार भारत में है, मतलब ये बिहार में है। In 1914 and 1916, the farmers in this region had revolted against the British against the conditions that they imposed for indigo cultivation. 1914 और 1916 में इस क्षेत्र के किसानों ने अंग्रेजों के खिलाफ उन परिस्थितियों के खिलाफ विद्रोह किया था जो उन्होंने इंडिगो की खेती के लिए लगाए थे। जो मैंने आपको बताया टैक्स बहुत ज्यादा बढ़ा देना जिससे किसान परेशान हो गए थे।
Mahatma Gandhi was persuaded by Pandit Rajkumar Shukla, one such oppressed indigo cultivator, to visit the region as a result of Gandhiji's visit. Mahatma Gandhi ji जो पंडित राजकुमार शुक्ल द्वारा प्रेरित किया गया था, माने उन्होंने प्रेरित किया था कि प्लीज हमारे यहाँ पर आइए, जो दिक्कतें चल रही है उसे सॉल्यूशन निकालिए उसका, नहीं तो किसान आत्महत्या करने के लिए अब आगे बढ़ रहे हैं। इस क्षेत्र में जाने के लिए जो इंडिगो के एक उत्पीड़ित थे, मतलब वो एक किसान थे राजकुमार शुक्ल, और वो भी परेशान थे इस आ, माने इस जो इस तरह के जो हरकतें की जा रही थी अंग्रेजी अंग्रेजों के द्वारा। The Champaran Satyagraha began, Champaran Satyagraha शुरू हो जाता है। An ashram was established by Mahatma Gandhi, establish an ashram in Champaran. Gandhi ji द्वारा एक आश्रम की स्थापना की जाती है। अब गांधी जी जब पहुंचे तो उन्हें रहने के लिए कोई जगह चाहिए, तो गांधी जी एक आश्रम बना डालते हैं और गांधी जी का उस आश्रम का नाम ही रहता है चंपारण आश्रम। चंपारण में एक आश्रम की स्थापना की गई जिसका नाम ही रखा गया चंपारण आश्रम। A detailed survey and study of villages was organized where Gandhiji's handpicked group of eminent lawyers like Babu Braj Kishore Prasad, Dr. Anurag Narayan Sinha, Dr. Rajendra Prasad accounted the general state of uh, degenerate living, atrocities and terrible episodes of suffering of the indigo farmers. गांव का एक विस्तृत सर्वेक्षण और अध्ययन आयोजित किया गया। देखा गया कि सर्वे कर कर देखा गया कि क्या ये जो कहा जा रहा है राजकुमार शुक्ल के द्वारा, क्या ये हकीकत में ऐसा ही है या कुछ और बात है। तो अध्ययन किया गया, स्टडी की गई उसके बारे में कि हाँ जो बात है वो सही है या नहीं, उसके बारे में स्टडी शुरू हुई। जहां गांधी जी, बाबू ब्रजकिशोर प्रसाद, डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जैसे प्रख्यात वकीलों के समूह ने किसानों के अपमानजनक जीवन यापन, अत्याचार और इंडिगो की पीड़ा के भयानक प्रकरणों की सामान्य स्थिति का लेखा जोखा रखा था। माने उन्होंने ये स्टडी कर ली कि हाँ ये सच बात है कि जो राजकुमार शुक्ल कह रहे हैं उससे भी बदतर स्थिति बन चुकी है किसानों की यहाँ पर। The Satyagraha movement, the first Satyagraha movement inspired by Mahatma Gandhi occurred in Champaran district of Bihar in the year 1917. Mahatma Gandhi से प्रेरित पहला सत्याग्रह, ये आपको याद रखना, ये पहला था। पहला सत्याग्रह आंदोलन वर्ष 1917 में बिहार के चंपारण जिले में हुआ था। The Champaran Satyagraha was the first to be started, but the word Satyagraha was used for the first time in anti-Rowlatt Act agitation. देखिए मैंने अभी आपको बताया सत्याग्रह पहले भी हो चुका था इनके द्वारा, लेकिन यहां पर पहली बार किया गया भारत में, लेकिन एंटी रोलेट एक्ट एजिटेशन जो किया गया था वो दूसरे जगह किया गया था, लेकिन वो भी एक सत्याग्रह था। Okay, Champaran Satyagraha पहली बार शुरू किया गया था, लेकिन सत्याग्रह शब्द का इस्तेमाल पहली बार एंटी रोलेट एक्ट आंदोलन में किया गया था। ये आपको याद रखना है कि सत्याग्रह वर्ड का यूज पहली बार यहाँ नहीं हुआ था, कहाँ हुआ था? एंटी रोलेट एक्ट एजिटेशन में। क्लियर? आगे देखते हैं। Champaran, a district in the state of Bihar, where tens thousand of landless serf, uh, indentured laborers and poor farmers were forced to grow indigo and other cash crop instead of the food crops which were necessary for their survival. Champaran Bihar राज्य का एक जिला है जहां दसियों हजार भूमिहीन, सेरफेड, गिरमिटिया मजदूर और गरीब किसान खाद्य फसलों की बजाय इंडिगो और अन्य नकदी फसलों को उगाने के लिए मजबूर थे, जो उनके अस्तित्व के लिए आवश्यक भी था। उन्हें कुछ ना कुछ उगाना था, लेकिन अगर वो खाने की फसलों को ना उगाए तो ऐसे भी परेशान थे। और इस स्थिति में जब उन्होंने आ, आ, देखा कि डिमांड अब नहीं है तो उनकी खेती पर भी असर पड़ रहा था, जिससे वो परेशान होकर इस आंदोलन में आगे बढ़ते हैं। These goods were bought from the farmers at a very low price, suppressed by the brutal militants, militias of the landlords. They were given negligible compensation, leaving them in extreme poverty. ये सामान किसानों से बहुत कम कीमत पर खरीदते थे। मतलब ये जो सामान खरीदते थे, जो लैंड होल्डर्स थे, उन लोग क्या करते थे, कम दामों पर किसानों से सामान खरीदते थे, तो जिससे किसानों को बड़ी दिक्कतें हो रही थी। जमींदारों के क्रूर मिलिशिया द्वारा दबाए जाने पर उन्हें अत्यधिक गरीबी में छोड़कर नगण्य मुआवजा दिया गया। माने जितनी मुआवजा दिया जा रहा था उससे भी अब कम देना शुरू किया इन्होंने। Even in the throes of a disadvantage, uh, devastating famine, the British government levied a heavy tax on them and insisted on increasing the rate. यहाँ तक कि एक विनाशकारी अकाल की स्थिति में ब्रिटिश सरकार ने उन पर भारी कर लगाया और दर बढ़ाने पर जोर दिया। अब यहाँ सिचुएशन ऐसी ऐसी हो गई थी कि भारी अकाल भी आ गया था, फेमिन आ गया था, जिसके वजह से सारे किसान भूखमरी से मर रहे थे और यहाँ पर इस तरह की हरकत कर दी गई। Without food and money, the situation was growing progressively unbearable, and the peasants in Champaran revolted against the government in indigo plant cultivation in 1914 at Pipra and in 1916 at Turkaulia. भोजन और धन के बिना स्थिति उत्तरोत्तर असहनीय होते जा रही थी।
और चंपारण में किसानों ने 1914 में पिपरा और 1916 में तुरकोलिया में सरकार के खिलाफ विद्रोह कर दिया। ऐसा नहीं है कि इन्होंने गांधी जी के आने के बाद ही विद्रोह किया। किसान परेशान थे, उन्होंने 1914 में पिपरा पर आंदोलन किया और 1916 में तुरकोलिया में आनंद, आंदोलन कर दिया था। तो ये गलत हो जाएगा कहना कि चंपारण ही पहला सत्याग्रह हुआ था, नहीं, ये गांधी जी के द्वारा भारत में पहला सत्याग्रह था, ये आपको समझना है, ओके। लेकिन वहां पर चंपारण जो एरिया आप देख रहे हैं वहां पर दो आंदोलन पहले ही करवा दिए गए थे बिहार माने आपके किसानों के द्वारा। Rajkumar Shukla, who was an indigo cultivator, persuaded Mahatma Gandhi to go to Champaran and hence the Champaran Satyagraha began. Rajkumar Shukla जो एक इंडिगो कल्टीवेटर थे ने महात्मा गांधी जी को चंपारण जाने के लिए राजी किया और इसलिए चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत हुई यहाँ पर। Gandhi ji arrived in Champaran on 10 April 1917, ये डेट आपको याद रखनी है, very important. With a team of eminent lawyers, कौन कौन थे? ब्रज किशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, अनुराग नारायण सिन्हा एंड आचार्य कृपलानी। गांधी जी 10 अप्रैल 1917 को प्रख्यात वकीलों यानी ब्रज किशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा और आचार्य कृपलानी की टीम के साथ चंपारण पहुंच जाते हैं और अपने हाथों में ही कंट्रोल लेना शुरू करते हैं। सो गाइज ये हमारा था लेक्चर और आपको पता है गांधी जी को इसमें सफलता मिलती है और अंग्रेजों को किसानों को जो आ, मुआवजा था वो भी देना पड़ जाता है, जो लैंड होल्डर्स होते हैं उनको देना पड़ जाता है मुआवजा भी। इसका मतलब है गांधी जी का ये सफल सत्याग्रह रहा। और इसी के साथ हम और नेक्स्ट लेक्चर पर आगे बढ़ेंगे, लेकिन आज आपके लिए एक बेहतर क्वेश्चन है। अगर इस तरह का इनिशिएटिव आपको पसंद आए तो जरा कमेंट बॉक्स पर बताइएगा, ताकि आज मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, नेक्स्ट लेक्चर जब होगा EXAM के बाद तो मैं वादा करता हूं मिनिमम 5 क्वेश्चन मैं आपको दूंगा उसी टॉपिक से रिलेटेड, लेकिन आपको बताना है कमेंट बॉक्स पर कि आपको क्या इस तरह के इनिशिएटिव पसंद है या नहीं। अगर पसंद है तो मैं शुरू कर दूंगा। तो आज आपके लिए क्वेश्चन है जो कमेंट बॉक्स पर आपको आंसर देना है। Consider the following statement. Champaran is a district of Bihar, district in Bihar. पता है आपको चंपारण डिस्ट्रिक्ट है बिहार में। अब बात हो रही है Gandhi ji arrived in Champaran on 11 April 1917, क्या ये सही है? तो ये दो पॉइंट है, Champaran is a district in Bihar, क्या ये सही है? या दूसरा देखिए चंपारण Gandhi ji arrived in Champaran 11 April 1917, इन दोनों आंसर अब देखिए, which of the following statement is or are correct? Only one, only two, only one and two या नन ऑफ द अबव।
तो इसका कमेंट बॉक्स पर आंसर देना है। हिंदी में भी देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चंपारण बिहार में एक जिला है। गांधी जी 11 अप्रैल 1917 को चंपारण पहुंचे। अब बताना है आपको इनमें से कौन सा कथन सही है। केवल एक, केवल दो, एक या दो दोनों, एक और दो दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कमेंट बॉक्स पर आंसर बताइए। तो ये Gandhi ji my life is my message, ये हकीकत है महात्मा गांधी। तो आज का सेशन कैसा लगा, अगर पसंद आया तो लाइक करिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि दूसरों की मदद हो सके। कमेंट बॉक्स पर एक ही क्वेश्चन पूछा गया, उसका आंसर, दो क्वेश्चन पूछे गए, एक महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी और अभी एक जो क्वेश्चन पूछा गया वो। ओके गाइज, मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताऊं, CHANAKYA LIVE में आज से आपको, ओके टाइमिंग मैं नहीं बता रहा हूं क्योंकि टाइम फ्लक्चुएट हो सकता है, आज से आपको CHANAKYA LIVE में मैथ की क्लास और रीजनिंग की क्लासेस देखने को मिल सकती है। मिल सकती है मतलब या तो मैथ आज मिलेगी या फिर रीजनिंग मिलेगी, लेकिन आज से ही आपका लेक्चर वहां मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आपने CHANAKYA LIVE को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं वीडियोस जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास वो आ जाएगा। ओके, और CHANAKYA LIVE को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आपने अगर पीडीएफ के लिए आप अभी भी परेशान हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल लिंक दिया जा रहा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाके टेलीग्राम चैनल से free of cost Telegram channel से पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। और आपने अभी तक TEST OF KNOWLEDGE को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। ये होता है बेल आइकन। सो गाइज मिलते हैं CHANAKYA LIVE चैनल में, ओके, मैथ या रीजनिंग के साथ। Thank you.